सबी मेरे भाईयों को मेरे फ्रेंड्स को जो सब बैठे हुए मेरा नमस्ते राम राम सब को मेरा नाम हर्शवर्दन उपाधिया है आगरा से बिलॉंग करता हूँ इस बार मैंने कुछ लिखा है एक लड़के के उपर जो कि बहुत कम लोग लिखते हैं मौबबत के उपर लिखते हैं मा के उपर लिखते हैं मैंने एक लड़के के उपर लिखा है आप सब अपने उपर डेडिकेट कर सकते हैं उसको शुरू करते हैं सुनना को और से कि घरवाले बस कैदें एक लड़का वो सब कुछ कर जाता है कि घरवाले बस कैदें एक लड़का वो सब कुछ कर जाता है अरे सोचता है वो कर नहीं पाएगा लेकिन वो सब कुछ कर दिखाता है और दुनिया कहती है तु लड़का है दुखी मत हो बेटा अरे जनाब वो लड़का है, रोना उसे भी तो आता है और कभी बाप की उंगली पकड़ चलना सीखा था जिसने आज खुद सारी ठोकरें वो दुनिया की अकेले ही खाता है और सुख देता है वो सारे अपनों को लेकिन वो एक लड़का कभी सुख नहीं पाता है और अपने सारे सपनों को पीचा छोड़ अपने सारे सपनों को पीचा छोड़ वो परिवार के सारे सपने पूरे करने के लिए जुट जाता है अरे वो लड़का है जनाब रोना उसे भी तो आता है वो लड़का है जनाब रोना उसे भी तो आता है और सोचता है कि यारों की तरह वो भी एक गाड़ी ले लेकिन हर रोज वो कमाने अपने दफ्तर ओटो से ही जाता है और खुद रोता रोता सारे गमों को अपनी एक हसी के पीछे चुपाता है और कोई पूछता है कोई पूछता है कि आज दुखी लग रहा है बेटा तू वो बस हलका सा मुस्कुरा कर शान्त हो जाता है जनाब वो लड़का है कोई तो सोचो उसके बारे में रोना उसे भी तो आता है और थोड़ा गौर डालना कभी जो मा के उठाने पर उठ जाता था जो कभी मा के उठाने पर उठ जाता था आज वो खुद समय पर उठके काम पर जाता है और जो कभी मा के हाथ से खाना खाया करता था आज वो खुद अपने हाथ से रोटी बनाता है जो कभी मा के चिलनाने पर रोज आया करता था आज वो मालिक की गालिया सुन घर वापस लोटाता है कोई तो सोचो उसके बारे में जनाब रोना उसे भी तो आता है शुक्रिया शुक्रिया गौल डालना और कि जो सपने वो खुद पूरे करना सका जो सपने वो खुद पूरे ना कर सका वो आज अपने माबाप के हर सपने को सचकर दिखाता है जो लड़का कभी कुछ बोलना पाता था गौल डालना कि जो लड़का कभी कुछ बोलना पाता था वो अपने दिल के हर अलफास कविता बना आज सारे जग को सुनाता है और सोचता था एक दिन आएगा उसका आज वो देखो लड़का T.I.D. पे आता है हाँ यारो वो लड़का मैं ही हूँ रोना मुझे भी तो आता ह बहुत शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया और एक और सुनना थोड़ा लिखी है मौबबत के उपर ही आ जाते हैं आपस सब आ जाते हैं कि कुछ तुम लिखो मेरे बारे मैं कुछ मैं तुमारे बारे लिखूँगा कुछ तुम लिखो मेरे बारे मैं कुछ मैं तुमारे बारे लिखूँगा तुम लिखना मेरी बुराईयां सिर्फ मैं तुमारी अच्छा ही लिखूँगा तुम सुनाना जूट अपनी मौबबत कर सभी को मैं सिर्फ तुमारी सच्छा ही लिखूँ आगे सुनिएगा कि मैं हूँ तुमारा कि मैं हूँ तुमारा तुम जानती हो सब फिर क्यूं डरती हो बताने में मैं हूँ तुमारा तुम जानती हो सब अपना बनाने में अरे मैंने तो दुनिया को भी दिखा दिया यार तुम ही मुकर जाती हो वादेने बाने में और एक आखरी पढ़ूँगा बहन के लिए आगरा रहती है शादी हो चुकी है जानी पादा उससे मिलने कभी कभार गुस्ता भी हो जाती है और होई गई थी बीच में तब ही लिखी थी कि एक प्यारी सी बहन है मेरी जो मेरे लिए बहुत खास है वो दूर तो है मुझसे लेकि मेरे दिल के वो बहुत पास है और मिल नहीं पाते हम मिल नहीं पाते हम ज्यादा क्योंकि अब वो शहर अपना दूसरा रखती है और मारती है मुझे बहुत मगर अपनी गल्तियों पर मुझसे डरा भी करती है और ऐ मेरी बेहन तू मुझसे ऐसी छोटी बातों पर यू रूठा ना कर वादा कर तू मुझसे हमेशा लेकिन कोई वादा मुझसे तू जूटा ना कर मैं तुस्से हमेशा यूही ऐसे ही प्यार करता रहूँगा हमेशा तेरा हर हाल में साथ निवाता रहूँगा तू मेरी बेहन है कभी मुझे खोना मत और तेरा भाई हमेशा तेरे साथ दे बस तू कभी रोना मत बहुत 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 धन्यवाद